जय श्री हरि मित्रों। संतवेश निष्ठ हंस एक राजा था, उसे कुष्ठ रोग हो गया था। वैद्यों ने कहा कि पास के सरोवर में हंसों को मार बनाई हुई दवाई से ही आपका रोग अच्छा हो सकता है। वह पास के उसी सरोवर के समीप साधु महात्माओं का आगमन होने के कारण वहां के हंसों में भी भक्ति प्रकट हो गई थी। वह हंस संत वैष्णव वेश, तिलक, तुलसी और मुख में हरि नाम का बड़ा आदर करते थे। एक दिन राजा की आज्ञा अनुसार चार सैनिक हंसों को लाने मानसरोवर गए, परंतु हंस उन्हें देखकर उड़ जाते। सैनिकों ने देखा जब कोई साधु संत हंसों के पास जाते हैं तब वह नहीं डरते। इस रहस्य को जानकर चारों सैनिक वैष्णव वेश बनाकर फिर मानसरोवर पर गए। हंसों ने वैष्णव वेश देखकर भी यह जान लिया कि यह सैनिक ही है, वेश बनावटी है, परंतु वैष्णव वेश के प्रति आदर निष्ठा के कारण अपने को बंधा लिया। सैनिक हंसों को लेकर राजा के पास आए। हंसों की संत वेश निष्ठा को देखकर श्री भगवान कृष्ण ने वैद्य का स्वरूप धारण किया और राजा के नगर में जाकर घोषणा की कि मैं कुष्ठ आदि सभी असाध्य रोगों का सफल चिकित्सा जानता हूँ। लोग इन्हें राजा के समीप ले आए। भगवान श्री कृष्ण ने कहा, आप इन पंछियों को छोड़ दें, मैं अभी आपको बिल्कुल निरोगी किए देता हूँ। राजा ने कहा, ये पक्षी बड़ी कठिनाई से हमें मिले हैं, पहले आप हम मेरा रोग ठीक करें तब मैं इन्हें जाने दूंगा। यह सुनकर वैद्य रूपी भगवान कृष्ण ने अपनी झोली से औषधि निकाली और पिसवा कर राजा के शरीर पर मलवाई। राजा का कुष्ठ दूर हो गया। राजा अत्यंत प्रसन्न हुआ, उसने हंसों को छोड़ दिया। इस चरित्र को देखकर सैनिक ने अपने मन में विचार किया, जिस वैष्णव वेश का पक्षी ने ऐसा विश्वास किया और उसी के फलस्वरूप उसके प्राण भी बच गए, ऐसे पवित्र वेश को हम मनुष्य होकर भी कैसे छोड़ सकते हैं। इस प्रकार वे सैनिक सच्चे संत बन गए। उन्होंने कभी इस वेश का त्याग नहीं किया। उनकी मति भगवान की मति भगवान की भक्ति में मग्न हो गई। श्री नाभा दास गोस्वामी के मतानुसार हम सभी वैष्णव वेशधारियों को धारियों को भक्त मानकर उनका आदर करना चाहिए और जिन व्यक्तियों में वैष्णव वेश अथवा कोई भक्ति चिन्ह नहीं दिखाई पड़ते उन्हें ऐसा समझकर आदर करें कि इनमें अभी तक भक्ति प्रकट नहीं हुई, छिपी हुई है। क्योंकि यदि किसी व्यक्ति में बाहरी रूप से भक्ति चिन्ह तिलक, तुलसी, हरि नाम कदाचित ना हो, परंतु वह अंदर से भक्त हुआ तो उसका अनादर करने से भक्ति की हानि हो सकती है। इसीलिए समस्त जीवों को भगवान का अंश मानकर उनका सम्मान करें। जय श्री कृष्ण।